जोहार दोस्तों, मैं Ranjit Kumar Study4Goals पर आप सबों का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज है 18 सितंबर 2024 और आज के इस डेली Jharkhand Current Affairs का दो उद्देश्य है। पहला फ्रेंड्स, 500 मोस्ट एक्सपेक्टेड प्रश्नों का क्विक रिवीजन, जो कि अभी 2-3 दिन बाद जो JSSC CGL का एग्जाम है, जिसका एडमिट कार्ड जारी भी हो गया और उसका एड-, उस एडमिट कार्ड में क्या डूज एंड डोंट्स हैं, दिशा निर्देश हैं, इन सब पे मैं एक डिटेल वीडियो इस वीडियो से एक घंटा पहले अपलोड किया हूँ इसी चैनल पे, आप उसे ज़रूर से जाके देख लीजिएगा। वहाँ बहुत सी फ्रूटफुल बातें मैं बताया हूँ जो आपको जानकर ही एग्जाम हॉल तक पहुँचना चाहिए। बाकी, आ, इस लेक्चर में हम तो मोस्ट एक्सपेक्टेड प्रश्न तो देखेंगे ही JSSC CGL को ध्यान में रखते हुए, उसके अलावे जो पिछले एक दो दिनों में करंट अफेयर बने उन्हें भी हम लोग देखेंगे। चलिए तो बिना देरी के बढ़ते हैं आगे। बाकी फ्रेंड्स, Jharkhand Current Affairs का क्विक रिवीजन चाहते हैं तो अंग्रेजी और हिंदी दोनों माध्यम में ये पुस्तकें मार्केट में अवेलेबल है। इस पुस्तक को एक दिन भी नहीं, बहुत कम समय में शॉर्ट नोट्स के रूप में यह पुस्तक तैयार ही किया गया ताकि वही चीज़ें जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। बाकी फ्रेंड्स, 20 प्रश्न होंगे सामान्य विज्ञान से और 20 प्रश्न होंगे कंप्यूटर से। और इस पुस्तक के लास्ट में आप झारखंड में जितने भी एग्जाम हुए उनकी, अ, P Y Q one liner के रूप में दिए गए हैं, जिसे बहुत कम समय में सरसरी नज़र से पढ़ा जा सकता है। तो आप एग्जाम हॉल में जाने से पहले इस दोनों पुस्तकों को कंसीडर कर सकते हैं। पतली पतली पुस्तकें हैं जिसे बहुत कम समय में क्विक रिवीजन इलेवेंथ आवर वाले कंटेंट ही इसमें परोसे गए हैं। चलिए अब आते हैं क्विक रिवीजन वाले कंटेंट पे, जिसे हम डेली करंट अफेयर में देखते आ रहे हैं पिछले 10 दिनों से। Jharkhand Current Affairs quick revision जनवरी 2023 से 2024। एक प्रश्न है, झारखंड राज्य बाल संरक्षण आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो याद रखिए काजल यादव, कई बार बता रखा हूँ, रिवाइज करवा दे रहा हूँ। किस कवित्री को प्रलेखन व लेखन सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही आंसर है पार्वती तिर्की को। यह महत्वपूर्ण प्रश्न है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। तीसरा प्रश्न है, गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना के तहत अधिकतम कितना ऋण उपलब्ध कराया जा सकता है? इसका है क्या हो जाएगा 15 लाख। एक्चुअली में इस योजना का घोषणा फ्रेंड्स 2022 में हुआ था मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा, लेकिन जो यह धरातल पे कब उतरा तो जून 2024 में, और उस समय जो मुख्यमंत्री थे वह चंपई सोरेन थे। तो किनके द्वारा प्रारंभ किया गया, किनके द्वारा घोषणा किया गया, ऐसे प्रश्न भी आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं, तो थोड़ा सा ध्यान में रखिए। कम से कम ऑप्शन में अगर लंबा गैप हो तो ऐसे कंडीशन आप सही आंसर कर लीजिएगा। एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, कोयल रिवर फ्रंट का शुभारंभ किस जिले में किया गया? तो पलामू। देखिए एक एग्जाम हुआ था हाल फिलहाल सिक्स टू एट, उसमें पूछा था बंसीधर महोत्सव कहाँ हुआ, जो कि गढ़वा में हुआ था। तो हो सकता है इस बार पूछते कि कोयल रिवर फ्रंट का शुभारंभ किस जिले में हुआ है, तो क्या आपको आंसर याद रखना है, पलामू। हाल ही में लोकार्पित पुस्तक राइड अबव द क्लाउड, ठीक है, टाइटल तो एक नंबर है, राइड अबव द क्लाउड, इसके लेखक कौन है? तो संजीव शेखर। ध्यान रखिए पुस्तकें और लेखक से भी प्रश्न पूछे जा रहे हैं। हाल ही में किन्हें भारतीय साइकिलिंग महासंघ का संयुक्त सचिव बनाया गया? तो आंसर सही शैलेंद्र पाठक। हाल ही में झारखंड के किस जिले को प्रधानमंत्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो गुमला। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। हाल ही में लोकार्पित उरांव पुरखा खीरी मोड़ा उरांव लोक उरांव लोक कथा कोश है यह के लेखक कौन है? तो तेतरू उरांव, ध्यान रखिएगा। झारखंड सरकार बुजुर्ग कलाकारों को प्रतिमाह कितने रुपये पेंशन के रूप में देगी? तो पेंशन से प्रश्न भाई बड़े पूछे जा रहे हैं प्रीवियस ईयर में, तो आप इसे भी ध्यान रखिएगा। आंसर है चार हज़ार। और कंफ्यूज भी नहीं होना है, क्योंकि ऐसे कंफ्यूज होने वाले पेंशन बहुत चल रहे हैं, तो आपको एकदम क्लियर रखना है कि ये जो पेंशन है वो बुजुर्ग कलाकारों के लिए, किनके लिए? जो वैसे कलाकार जो साठ साल से ऊपर हैं, बुजुर्ग हो गए हैं, उनको जीविका के लिए कोई साधन नहीं बचा है, तो उनके लिए गवर्नमेंट ने चार हज़ार पर माह पेंशन के रूप में दे रहा है, दे रही है, जो एक अच्छी पहल है। हाल ही में टी आर आई ने किस आदिम जनजाति पर डॉक्यूमेंट्री फिल्म तैयार किया है? तो इसका सही आंसर है बथुड़ी और चेरो जनजाति पे एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बना है, a life saga within Chero. ठीक है, तो ये दोनों, ये भी इम्पॉर्टेंट है। और T R I tribal research institute जो है वह कहाँ पे है? झारखंड की राजधानी रांची में है और मोराबादी में, वो ध्यान रखिएगा। और ग्यारहवां प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में निम्न में से कौन झारखंड की पहली राष्ट्रीय रेफरी जज बनी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सुनीता एक्का, पहली बनी है इसलिए महत्वपूर्ण है। झारखंड खेल नीति 2022 के अनुसार पूर्व खिलाड़ी को पेंशन के रूप में प्रतिमाह कितनी राशि दी जाएगी? देखिए यहाँ पूर्व खिलाड़ी है, कलाकार नहीं है, तो पूर्व खिलाड़ी को पेंशन के रूप में दस हज़ार रुपया दिया जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। झारखंड के किन दो शहरों के बीच विस्टाडोम कोच ट्रेन प्रारंभ की गई है? तो विस्टाडोम कोच वह होता है जिसमें आप जब ट्रेन से ट्रैवल करेंगे तो पूरे जो जिन जिन रास्तों से ट्रेन गुजरेगी उसका पूरा आनंद ले सकते हैं, क्योंकि ऊपर भी शीशा होता है, बाएं दाएं भी शीशा होता है, तो आपको बाहर बहुत अच्छे से दिखेगा। तो इसका सही आंसर है रांची से गिरिडीह के बीच में। हाल ही में हो भाषा के विकास के लिए किन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया? तो डॉक्टर जानुम जानुम सिंह सोय, ठीक है, ये हो भाषा के साहित्यकार हैं और इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया। भाई पद्मश्री एकदम से एग्जाम में घुसने से पहले देख के ही जाइएगा जी, झारखंड जीएस में भी प्रश्न वहाँ से पूछा जाएगा। भगवान बिरसा मुंडा संग्रहालय एवं स्मृति पार्क झारखंड के किस जिले में स्थित है? रांची। तो यहाँ पे जो आदिवासी महोत्सव वगैरह होता है वो इसी पार्क में, इसी संग्रहालय में आयोजित किया जाता है। तो यहाँ पे ये मतलब यूज मतलब यहाँ पे रेगुलर गवर्नमेंट की एक्टिविटीज़ हो रही हैं, तो ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है। झारखंड के रहने वाले निम्न में से किस खिलाड़ी को एमसीसी मेरिलबोन क्रिकेट क्लब की आजीवन सदस्यता मिली है? तो वो है अपने महेंद्र सिंह धोनी। हाल ही महेंद्र सिंह धोनी के बारे में भी डिटेल में एक बार जरूर से देख के जाइएगा, प्रश्न बन सकते हैं। और इनका जो जर्सी नंबर सेवन है वो हाल फिलहाल रिटायर्ड कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि अब वो रिटायर्ड करने का मतलब है कि अब उस जर्सी, उस सेवन नंबर से जो है किसी और खिलाड़ी को नहीं मिलेगा। मतलब अभी तक टेन जो सचिन तेंदुलकर का था और जीरो सेवन, ये दो जर्सी नंबर रिटायर्ड कर दिए कर दिए गए हैं। अब यह ये जर्सी नंबर किसी को नहीं मिलेगा, अब इन्हीं का कॉपीराइट हो गया भाई उस पर, ठीक है। चलिए, हाल ही में जगन्नाथ महतो का निधन हो गया, वे झारखंड के किस विभाग के मंत्री थे? तो जब उनका निधन हुआ उस समय वह झारखंड के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग और मद्य निषेध विभाग के मंत्री थे। और अभी जो इसके मंत्री कौन है फ्रेंड्स? वैद्यनाथ राम है, अब ध्यान रखिएगा ना, इसके मंत्री हैं, ठीक है। चलिए बताता हूँ, हम्म, कहाँ से लाते हैं जीते हैं। वुमेन्स नेशनल रैंकिंग आर्चरी प्रतियोगिता में झारखंड के किस खिलाड़ी को गोल्ड मेडल जीता है? तो दीप्ति कुमारी। महत्वपूर्ण प्रश्न है। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास किस राज्य के राज्यपाल बने हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा उड़ीसा के। नीति आयोग द्वारा जारी रिपोर्ट 2023 में सतत विकास के पैमाने पर झारखंड को कौन सा स्थान मिला है? तो सोलहवें। और अभी जो 2024 वाला जारी हुआ है उसमें भाई सेकंड लास्ट पे अपना झारखंड है, बड़ा दुख होता है, बिहार से बस पहले है और कुछ नहीं है। चलिए कोई नहीं, फिलहाल एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। हाल ही में जारी भारत के 100 शक्तिशाली लोगों की सूची में झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन किस स्थान पे है? तो चौंसठवें, याद रखिएगा। खेलो इंडिया साइकिलिंग में कौन सा राज्य ओवरऑल चैंपियन रहा बना है? तो झारखंड। 31 मार्च 2023 को। निम्न में से किस झारखंड आंदोलनकारी का जयंती है? तो एन ए होरो, ठीक है। तो एन ए होरो जो थे वह खूंटी लोकसभा से पूर्व सांसद रह चुके हैं और 1974 में शायद जो राष्ट्रपति का चुनाव हुआ था उसके, उसके उम्मीदवार भी यह रह चुके हैं। बाकी बिहार गवर्नमेंट भी मंत्री भी रह चुके हैं। वर्ष 2022-23 में ग्राहक संतुष्टि सर्वेक्षण रिपोर्ट में बिरसा मुंडा एयरपोर्ट को देश में कौन सा स्थान मिला है? तो दूसरा, यह भी महत्वपूर्ण है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात में झारखंड की किस युवती के अंगदान की चर्चा की है? तो स्वर्गीय स्नेहलता चौधरी, जो यहाँ पूर्वी सिंहभूम की रहने वाली थी। हाल ही में डॉक्टर परवीन उरांव का निधन हो गया। वे, वे थे तो सरना धर्मगुरु थे, झारखंड आंदोलनकारी थे, आजसू के संस्थापक सदस्य भी थे। पहले hockey India junior women championship, पहला हॉकी इंडिया वुमेन वुमेन मतलब सॉरी, पहली hockey India junior women championship के ईस्ट जोन का फाइनल मुकाबला किस राज्य ने जीता है? तो इसका सही आंसर क्या है? झारखंड। ये जोन वाइज हो रहा था, east zone, west zone, north और साउथ जोन। तो जो ईस्ट जोन वाला था फ्रेंड्स, उसमें अपना जो झारखंड है वो विजेता रहा। यह प्रतियोगिता खूंटी में आयोजित हुआ था, यह भी ध्यान रखिएगा। हाल ही में विमोचित पुस्तक झारखंड के से लद्दाख के लेखक हैं तो रश्मि शर्मा, महत्वपूर्ण है। राज्य सरकार द्वारा दसवीं और बारहवीं स्टेट टॉपर को कितनी राशि से पुरस्कृत किया जाएगा? तो सही आंसर होगा तीन लाख। मरांग गोम के जयपाल सिंह मुंडा पारदेशी छात्रवृत्ति योजना शैक्षणिक सत्र 2023-24 के लिए कित अधिकतम छात्रों का चयन किया जाएगा? तो 25। पहले जब यह योजना चार जनवरी 2021 को, याद रखिए चार जनवरी 2021 को यह योजना प्रारंभ हुआ था, उस समय जो संख्या था फ्रेंड्स वह 10 था और उस समय केवल एस सी एस टी वर्ग के लोग ही इसमें जा सकते थे। बाद में इसमें परिवर्तन क्या हुआ, 25 कर दिया गया और एस सी एस टी के साथ साथ ओ बी सी वर्ग को भी यहाँ पे शामिल कर दिया गया। इसके तहत फ्रेंड्स यूके, यूके और नॉर्दर्न आयरलैंड, लैंड, इन दो देशों के जो टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ से जो झारखंड के बच्चे हैं वो उच्च शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं दो सालों के लिए कुल 22 विषयों में, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, मैं ये योजना वाले में बहुत अच्छे से इसे पढ़ाया और योजना वाले वीडियो का लिंक मैं इसमें डाल दिया हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज़रूर से देख लीजिएगा, डायरेक्ट प्रश्न पूछे जाएंगे। झारखंड के किस हॉकी खिलाड़ी को emerging player of the year of Asia महादेश के अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सलीमा टेटे। अब देखिए, सलीमा टेटे ना बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्ति मतलब खिलाड़ी हैं JSSC point of view से, क्योंकि झारखंड की ऐसी हॉकी खिलाड़ी जिन्होंने <coughs> सॉरी इन्होंने झारखंड का नाम राष्ट्रीय नहीं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर रोशन किया है। देखिए एक कुछ दिन पहले हुआ था एशियन वुमेन्स हॉकी चैंपियनशिप, जो कि कब हुआ था? 27 अक्टूबर से लेके 5 नवंबर 2023 को मरांगुम के जयपाल सिंह मुंडा हॉकी स्टेडियम जो है मोराबादी में, वहाँ पे आयोजित हुआ था। और वहाँ पे इन्हें वह मुकाबला भारत जीत गया था फाइनल में जापान को हरा के, और वहाँ पे इन्होंने 5 गोल किए थे और इस, इसकी वजह से इन्हें प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट भी चुना गया था। इसके अलावा वर्तमान में भारत, भारतीय हॉकी टीम की कैप्टन भी हैं। एक मिनट में थोड़ा समय लेता हूँ। चलिए अब एक इम्पॉर्टेंट हॉकी से एक और क्वेश्चन है कि एशियन हॉकी फेडरेशन का उपाध्यक्ष किन्हें बनाया गया? तो भोलानाथ सिंह। भोलानाथ सिंह भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। ये झारखंड के बहुत चर्चित व्यक्तित्व हैं और इनके होने की वजह से हॉकी के जो बहुत से गेम्स वगैरह हैं उसका मेज़बानी झारखंड को मिल रहा है। मिस यूनाइटेड नेशंस अर्थ 2022 के विजेता हैं तो एंजल मेरीना तिर्की। तपोवन मंदिर झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा रांची। देखिए तपोवन मंदिर झारखंड में एक बहुत बजट, बड़े बजट के साथ रांची में बन रहा है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है। बाकी आप तपोवन पहाड़ी, तपोवन पहाड़ी जो देवघर में है, इससे कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। ये अलग है, ये अलग है। चूँकि ये करंट अफेयर का मुद्दा है, चर्चा में रहा है। यहाँ पे बहुत सी गवर्नमेंट, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जाकर इसका जो उद्घाटन सेरेमनी था बनने का, उसमें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी गए थे। हाल ही में रिलीज हुई फिल्म गुलमोहर में झारखंड के किस युवा ने अभिनय किया है? तो अभिनव भट्टाचार्य, याद रखिएगा। प्रश्न है, निजी क्षेत्रों में 75% आरक्षण के लिए किस पोर्टल की शुरुआत की गई? तो झार नियोजन पोर्टल की। हाल ही में विमोचित पुस्तक सड़क से सदन तक किनके जीवन पर आधारित है? तो रामचंद्र केसरी। रामचंद्र केसरी को उत्कृष्ट विधायक पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। चलिए आप कमेंट बॉक्स में ईयर लिखिए कब किया गया था। बजट 2023-24 के अनुसार झारखंड के किन दो शहरों में मेडिकल कॉलेज की स्थापना की जाएगी? तो रांची और बोकारो। देखिए बजट 2023-24 में अनुसार झारखंड के किन दो शहरों में मेडिकल कॉलेज की स्थापना की जाएगी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा रांची और बोकारो। रामचंद्र केसरी ही थे ना? हाँ, एक बार देख लीजिएगा, रामचंद्र चंद्रवंशी या केसरी, थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा, ठीक है। बिगर एंड बेटर नामक पुस्तक के लेखक हैं कल्याण कुमार, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। बैक टू बैक किताब लिखने का ना रिकॉर्ड है, बहुत कम समय में इन्होंने यह पुस्तक लिखी है, बहुत कम उम्र के ये लेखक हैं, तो महत्वपूर्ण है। मेडिकल प्रोटेक्शन एक्ट 2023 के तहत किन्हें सुरक्षा प्रदान किया जाएगा? तो राज्य के सभी सरकारी कर्मियों को मेडिकल से जुड़े हुए, ठीक है। चलिए इकतालीस प्रश्न है, किस कारण से झारखंड राज्य शिक्षा विभाग को अप्रैल 2023 में स्कूल समय क्रम में बदलाव करना पड़ा था? तो क्यों झुलसाने वाले तापमान से राहत पा सके इसलिए। रांची का प्रसिद्ध पर्यटक आकर्षण रॉक गार्डन सुंदरता में भारत के अन्यत्र अपने समकक्ष पर्यटक आकर्षणों में से किसकी बराबरी करता है? तो जयपुर उद्यान राजस्थान का। अप्रैल 2023 में झारखंड सरकार ने इनमें से कौन सी नवीन सेवा प्रारंभ की? तो एयर एम्बुलेंस सेवा मैं आपको बता चुका हूँ। झारखंड सरकार ने साहिबगंज जिले में पहली बार नाव एम्बुलेंस सेवा का प्रारंभ खाली स्थान में किया था, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पंद्रह मई 2023 को। झारखंड जनजातीय महोत्सव जिसमें कई रोमांचक कार्यक्रमों के माध्यम से समृद्ध आदिवासी टेपेस्ट्री का प्रदर्शन किया गया था, किस महीने में आयोजित किया गया था? तो अगस्त 2022 में, ठीक है। विश्व आदिवासी दिवस 9 अगस्त को मनाया जाता है, उसी के उपलक्ष्य में झारखंड का जो अभी मैं बताया बिरसा मुंडा जो पार्क है वहाँ पे एक प्रोग्राम हमेशा आयोजित किया जा रहा है, ठीक है। इस वर्ष भी हुआ है 2024 में भी। प्रश्न है, जुलाई 2023 को झारखंड में असर सोशल इम्पैक्ट एडवाइजर्स और NGO child in need institute द्वारा आयोजित कार्यशाला का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो ये कॉम्प्लिकेटेड प्रश्न है और ये पूछा गया है, ठीक है। तो मैं सोचा क्यों ना इसे आपके समझ बता दूं ताकि आप यह भी जान जाएं कि कैसे प्रश्न, ऐसे ऐसे प्रश्न भी पूछे जा रहे हैं। ये डायरेक्ट न्यूज़पेपर वगैरह से देखा, मैं सर्च किया तो डायरेक्ट न्यूज़पेपर में यह न्यूज़ था। झारखंड में लिंग और जलवायु परिवर्तन के आसपास काम को मजबूत करना इसका मतलब उद्देश्य है। खाली स्थान में टाटा स्टील की टाटा ग्रोथ शॉप ने चंद्रयान थ्री मिशन पर L V M three M four rocket के सफल प्रक्षेपण के लिए उपयोग की जाने वाली क्रेन का निर्माण किया है। तो कौन? जमशेदपुर में टाटा स्टील की टाटा ग्रोथ शॉप ने, ठीक है, ध्यान रखिएगा। एचईसी के द्वारा भी कुछ काम किए गए हैं तो वो वो भी अब ध्यान रखिएगा। झारखंड बजट 2024-25 में सरकार के आय का सबसे बड़ा स्रोत है तो केंद्रीय करों में हिस्सेदारी, ठीक है। मुख्यमंत्री सारथी योजना क्या है? तो मुख्यमंत्री सारथी योजना के तहत जिला स्तर पर सेंटर खोले जाएंगे जहां पे राज्य के बच्चों को स्किल डेवलप, स्किल सिखाया जाएगा। और यहाँ पे मैं बताया था कि अगर स्किल सीखने के बाद उन्हें कोई काम नहीं मिलता है तो तीन महीना के बाद सरकार प्रतिमाह एक हज़ार रुपये उन्हें मतलब भत्ता देगी, ठीक है। हाल ही में किन्हें झारखंड का खेल मंत्री बनाया गया? तो मिथिलेश ठाकुर। पहले हफीजुल हसन थे खेल मंत्री, लेकिन बाद में जब चंपई सोरेन ने इस्तीफा दिया उस दौरान खेल विभाग जो था वो इन्हें पर्यटन एवं खेल विभाग जो है वो मिथिलेश ठाकुर ठाकुर को सौंप दिया गया, ठीक है। इसके अलावा जल संसाधन मंत्री भी हैं, यह ध्यान रखिएगा। चलिए अब आते हैं डेली Jharkhand Current Affairs में। तो पिछले एक दो दिनों में क्यों कुछ जो खास हुए झारखंड में, और वो मैं आपको बता देता हूँ। झारखंड में रेलवे के बुनियादी ढांचे को मजबूत बनाने के लिए केंद्र सरकार द्वारा झारखंड को कितनी राशि की स्वीकृति दी गई? तो जो देश के माननीय प्रधानमंत्री है वो झारखंड दौरे पे थे, और कहाँ भाई? तो झारखंड दौरे पे वो जमशेदपुर में प्रोग्राम करने, उनका प्रोग्राम जो था वो जमशेदपुर में था। तो उन्होंने केंद्र सरकार ने झारखंड में कितनी राशि की स्वीकृति दी है रेलवे के बुनियादी ढांचे के विकास के लिए? इसका सही आंसर ऑप्शन सी सात हज़ार करोड़ रुपये का। नरेंद्र मोदी 15 सितंबर को जमशेदपुर में संबोधन के दौरान कहा कि झारखंड के रेलवे के बुनियादी ढांचे को मजबूत बनाने के लिए केंद्र सरकार द्वारा झारखंड को सात हज़ार करोड़ रुपये से अधिक राशि की स्वीकृति दी गई। झारखंड की रेलवे लाइन सौ प्रतिशत विद्युतीकृत हो चुकी हैं। अमृत भारत रेलवे योजना, कौन सा योजना भाई? अमृत भारत रेलवे योजना के तहत पचास से अधिक रेलवे स्टेशनों का कायाकल्प किया जा रहा है झारखंड के। यहाँ से भी नेशनल वगैरह में भी प्रश्न बन सकता है। रांची विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर अजीत कुमार सिन्हा ने, यह भी ध्यान रखिए कुलपति कौन है, डॉक्टर अजीत कुमार सिन्हा ने अ जर्नी इनटू एंटोमोलॉजी नामक पुस्तक का विमोचन शुक्रवार को किया है। इसके लेखक कौन हैं? तो तेरह सितंबर को ही पुस्तक का विमोचन हुआ है। तो इसके लेखक है फ्रेंड्स आनंद कुमार, पहला ऑप्शन है आनंद कुमार ठाकुर, ठीक है। चलिए तो ये देखिए इनके द्वारा संपादित पुस्तक जर्नी इनटू एंटोमोलॉजी विमोचन रांची कुलपति द्वारा किया गया। यह पुस्तक हानिकारक कीट और पौधों से संबंधित पर आधारित है। तीसरा प्रश्न फ्रेंड्स, रिम्स 2021 बैच की मेडिकल स्टूडेंट स्नेहा सिंधु ने राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग द्वारा आयोजित फैमिली एडॉप्शन प्रोग्राम की निबंध प्रतियोगिता में पूरे देश में कौन सा रैंक प्राप्त किया? तो इसका सही आंसर है प्रथम। तो भाई पूरे देश में प्रथम, तो क्या पता डीप प्रश्न पूछे तो ऐसे प्रश्न भी बन सकता है, तो यह इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए चौथा प्रश्न है, बेंगलुरु, मैंगलुरु ना, मतलब बेंगलुरु का जुड़वा शहर मैंगलुरु में आयोजित सतहत्तरवीं सीनियर नेशनल तैराकी चैंपियनशिप में झारखंड के किस तैराक ने शानदार शानदार प्रदर्शन करते हुए कांस्य पदक जीता है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? इसका सही आंसर है तैराक कौन? राणा प्रताप। तैराक कौन है? राणा प्रताप, जो कि 100 मीटर ब्रेस्ट स्ट्रोक में कांस्य पदक हासिल किए हैं। यह जमशेदपुर के गोविंदपुर के रहने वाले हैं, ठीक है। पांचवा प्रश्न है, थाईलैंड में आयोजित विश्व boxing council Muay Thai professional fight international mix martial art में रांची के किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? इसका सही आंसर है विनीत पवन कुमार तिर्की। कौन है? Option B Vineet Pawan Kumar Tirkey. Ranchi के विनीत पवन कुमार तिर्की ने अमेरिकन फाइटर लैडर वुड को फाइनल में हराकर स्वर्ण जीता है। वाह, वेरी गुड। तो थाईलैंड को तेरह सितंबर को विश्व boxing boxing council Muay Thai professional fight का आयोजन किया गया। थाईलैंड का राजधानी याद रखिए फ्रेंड्स, यह फेमस जगह है बैंकॉक। और यहाँ से भी प्रश्न, ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं, मुद्रा, राजधानी वगैरह। तो पांच करंट अफेयर यही थे फ्रेंड्स। बाकी करंट अफेयर का अगर आप चाहते हैं कि आने वाले दो सालों के लिए करंट अफेयर का कंप्लीट सॉल्यूशन आपको मिल जाए तो उसके लिए क्या है, Study4Goals का जो क्या Study4Goals ऐप है, वहाँ पे जाइए। और हम लोगों ने, बहुत से बच्चे बाहर थे, झारखंड से बाहर थे, उनके लिए बुक पहुँचना संभव नहीं था, तो उनका बहुत रिक्वेस्ट था, इसलिए मैं स्पेशली बच्चों के रिक्वेस्ट पे यह कोर्स बना दिया हूँ, जहाँ पे जनवरी 2023 से लेकर सितंबर 2024 तक के प्रैक्टिस सेट के रूप में प्रश्न मिलेंगे। साथ ही ये जो दो बुक हैं ये आपको वहाँ पे इसके सॉफ्ट कॉपी मिल जाएंगे, ताकि आप वहाँ से पढ़ाई कर लें। इसका वैधता दो ईयर तक है और जब भी कोई बुक अपडेट होगा तो वह इस कोर्स में ऐड किया जाएगा। बाकी करंट अफेयर के यह नौ लेक्चर हैं और जिसका पीडीएफ मैं टेलीग्राम में डाल दिया हूँ, तो पीडीएफ टेलीग्राम अगर सब वीडियो देखने का समय नहीं हो तो टेलीग्राम में जाके पीडीएफ देख लीजिएगा, एक दो दिन पहले ही डाला हूँ, जाके स्क्रॉल कीजिएगा आपको मिल जाएगा, सरसरी नज़र से पढ़ लीजिएगा। बाकी हर दिन की भांति आज भी आपके लिए क्वेश्चन ऑफ द डे है, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। प्रश्न है, नीलांबर पीताम्बर विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है 2000, 2002, 2004 और 2009। तो नीलांबर पीताम्बर के साथ कुछ और यूनिवर्सिटी बने थे, उन यूनिवर्सिटी का भी नाम लिखिए, उनका लोकेशन कहाँ है वह लिखिए। यहाँ से अक्सर प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। बाकी फ्रेंड्स आज इवनिंग तक, आज या कभी भी रात में या अर्ली मॉर्निंग जब मुझे समय मिल जाए, मैं JSSC CGL विगत दो वर्षों के प्रश्नों पर आधारित महामैराथन current affair, national current affair जनवरी 2023 से सितंबर 2024 तक का एक वीडियो तीन से चार पाँच घंटा जितने का हो एक ले आऊँगा, ताकि नेशनल करंट अफेयर में तीन चार पाँच क्वेश्चन जो भी बन रहे हैं, क्योंकि पिछले बार JSSC CGL हुआ था तो छः प्रश्न थे भाई, JSSC CGL हुआ था इक्कीस अट्ठाईस जनवरी को, तो वहाँ पे छः प्रश्न नेशनल करंट अफेयर से थे, तो छः तिया अट्ठारह बहुत बड़ा स्कोर होता है सिलेक्शन होने और ना होने में, तो इसे ज़रूर से देख लीजिएगा, कुछ भी नहीं होगा, एकदम खास खास चीज़ें होगा। बाकी योजनाएं से बहुत प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो वो योजना के दो, योजना के दो क्लास में अपडेट कर दिया हूँ। हो सकता है आजकल मैं तीसरा क्लास भी आपको देखने को मिल जाए, जहाँ पे मैं सरसरी तीसरे क्लास में सरसरी नज़र से सारे महत्वपूर्ण योजनाओं को मैं बता दूंगा। बाकी झारखंड जीके और करंट अफेयर से चालीस, इन दोनों के कॉम्बिनेशन से आप फोर्टी में thirty six, thirty seven, thirty eight इस तरह से स्कोर कर सकते हैं। यहाँ पे एटलीस्ट लास्ट में जो पी वाई क्यू दिए उसे जरूर पढ़ के जाइएगा। JSSC बहुत पी वाई क्यू रिपीट करती है और थोड़ा-थोड़ा प्रश्नों को घुमा घुमा के पूछा जाता है। बाकी उत्पाद सिपाही का अगर आप दौड़ निकाल चुके हैं तो पेपर टू खोरठा का यह डिटेल पुस्तक है, जहां इस इनफ है, हंड्रेड में हंड्रेड ला सकते हैं, इनफ है, हर कंटेंट को यहाँ पे ऐड कर दिया गया, ठीक है। बाकी अब बाकी जो बच्चे वैसे जो उत्पाद सिपाही ten plus two L D C या फिर आने वाला जो फोर्टीन JPSC है, उन सब के लिए आप इस लेक्चर को देख रहे हैं तो आपके लिए अब जैसे सीजीएल खत्म होगा एक्साइज कांस्टेबल के जो मॉक हैं, फ्री मॉक हैं, वो आपको Study4Goals ऐप पे देखने को मिलेंगे। तो इन मॉक से गो थ्रू होने के लिए, टेस्ट वगैरह लगाने के लिए आप Study4Goals ऐप प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड कर लीजिए। बाकी फ्रेंड्स JSSC CGL वालों के लिए यही तीन चार दिन है कुछ तूफानी करने का, तो कहीं बाहर मत जाइए, एकदम हर डिस्ट्रैक्शन से बचिए, मोबाइल वगैरह एकदम नहीं छूना है, सिर्फ चार पाँच दिन पढ़ाई करना है ताकि आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल हो ना एकदम हाई हो एग्ज़ाम में जब आप बैठ रहे हो तब। बाकी मस्ती कर लेना है बाईस के बाद दो चार दिन एकदम से रेस्ट मार लेना, घूमने फिरने चल जाना, लोड नहीं लेना। लेकिन फ़िलहाल जो है अभी एकदम बेस्ट और सही स्ट्रैटेजी के साथ, ऐसा नहीं कुछ एक नया किताब खरीद के लिया और उसके बारे में कुछ डिटेल पढ़ जा रहे हैं, अ, मतलब संविधान ये वगैरह ये वो, तो जो आपने पढ़ा है उसे ही रिवाइज कीजिए, उसी से आपका काम हो जाएगा। ठीक है, चलिए ऑल द बेस्ट. डेली मैं ऑल द बेस्ट बोल रहा हूँ भाई, मेरे ऑल द बेस्ट का ख्याल रखना है और बेहतर परफॉर्मेंस जाकर एग्जाम में दिखाना है। ठीक है, चलिए मिलता हूँ मैं आज इवनिंग तक किसी और लेक्चर के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। Bye bye and take care.